Welcome to my channel, मैं Dr Khushboo और आज मैं आपको बताऊंगी Schamberg's disease के बारे में कि इस बीमारी में क्या होता है, क्या लक्षण होते हैं, कैसे हमें उसकी रोकथाम करनी है और क्या इसका ट्रीटमेंट है। काफ़ी सारे लोग इस बीमारी से जूझ रहे होते हैं लेकिन उनको इस बीमारी का नाम भी पता नहीं होता। तो आज हम इसी बारे में बात करेंगे। इस वीडियो से आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको वीडियो की जानकारी मिलती रहे। Schamberg's disease में क्या होता है, मैं साइड में पिक्चर शेयर कर रही हूँ, आप देख सकते हो कि बहुत सारे लोगों को इस तरह से पैरों पे पैचेस बन जाते हैं। ये पैचेस उभरे हुए नहीं होते, स्किन के अंदर ही होते हैं, इसमें कोई उभार नहीं होता, इचिंग बहुत कम इसमें पाई जाती है, कोई पेन नहीं होता, कोई स्वेलिंग नहीं होती। और इनका कलर रेड कलर के हो सकते हैं, ब्राउन कलर के हो सकते हैं, रेडिश ब्राउन कलर के भी हो सकते हैं, या जंग जैसे लोहे में जंग लग जाता है रस्टी कलर के हो सकते हैं, या ऑरेंज कलर के भी ये पैचेस पाए जाते हैं। ये पैचेस डिफ्यूज़ मतलब मिले जुले से होते हैं और इसमें क्या होते हैं, इनके जो बॉर्डर होता है वो इरेगुलर होता है। जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हो, सडनली पेशेंट को ये पैचेस दिखाई देना स्टार्ट हो जाते हैं जो उसके एंकल से लेके लेग्स तक धीरे धीरे फैल सकते हैं। कभी कभी ये पैचेस सिर्फ एंकल पे रहते हैं, कभी कभी ये शिन घुटने के नीचे तक पहुंच जाते हैं, किसी किसी को ये पैचेस थाइस पर भी होते हैं। इन पैचेस को अगर हम प्रेशर लगा के दबा के भी देखें तो भी ये पैचेस फेड नहीं होते। नहीं तो अगर हम नॉर्मली किसी पैच को ऐसे दबाते हैं तो वहाँ से वो जो रेड कलर होता है वो चला जाता है, लेकिन इसमें आप दबा के भी देखोगे तो ये पैचेस ऐसे ही रहते हैं। ये प्रॉब्लम 40-50 साल की एज के आसपास अधिकतर पाई जाती है और इसमें पेशेंट कंप्लेन करता है कि मेरे पैरों में या मेरी थाइज में इस टाइप के पैचेस हो गए हैं। इन पैचेस में कभी-कभी खुजली होती है, कोई पेन नहीं होता, जाते नहीं हैं ये पैचेस, बढ़ रहे हैं, तो ये सब इसमें हो सकता है। ये पैचेस हो जाएं तो इसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं होती, इनका कोई बहुत ही कॉम्प्लिकेशन नहीं है, ये सिर्फ दिखने में अच्छे नहीं लगते, बाकी बॉडी में इनका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। ये पैचेस हमारी आरबीसी और जो हमारी ब्लड वेसल्स कैपिलरीज होती हैं उनके लीकिंग की वजह से होते हैं। जब आरबीसी टूटती है तो वो हीमोग्लोबिन में कन्वर्ट होती है और जब हीमोग्लोबिन टूटता है तो वो हीमोसिड्रिन में कन्वर्ट होता है और उस हीमोसिड्रिन की वजह से ही हमारी स्किन के अंदर ये पिगमेंट जमा हो जाता है, तो उस वजह से ये पैचेस बन जाते हैं। इसको आप सिंपल लैंग्वेज में ऐसे समझ सकते हो कि आपका जो आयरन है वो लीक कर रहा है आपकी ब्लड वेसल से, आपकी वेन से, और ग्रेविटी की वजह से वो नीचे पैरों में जाके इकट्ठा हो जाता है, तो उसकी वजह से ये पैचेस पाए जाते हैं।
ऐसा होने का क्या कारण है? इसका कारण अभी तक अननोन है, पता नहीं चल पाया कि ये किस वजह से ऐसा बॉडी में होता है। लेकिन इसके कुछ ट्रिगर फैक्टर्स हैं, वो मैं आपको बता देती हूँ कि जिन लोगों की स्टैंडिंग जॉब होती है, जैसे कि टीचर हो गए या जो लोग अधिकतर खड़े रहते हैं, उनके पैरों में ये प्रॉब्लम पाई जा सकती है। दूसरा इसका ट्रिगर फैक्टर है कि कुछ फैमिलीज़ में जिनमें कैपिलरीज फ्रेजाइल होती हैं, बहुत ही नाजुक होती हैं ब्लड वेसल्स, उन फैमिलीज़ में ये रन करती है प्रॉब्लम। तो जो आपकी ब्लड वेसल्स हैं, वेन्स हैं, अगर वो उतनी ज़्यादा मजबूत नहीं है तो उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। फॉर्चुनेटली इस प्रॉब्लम का कोई परमानेंट क्योर अभी तक नहीं है। इसके लिए आपका डर्मेटोलॉजिस्ट आपको सिम्टोमेट्रिक ट्रीटमेंट दे सकता है कि जैसे कि अगर आपको खुजली बहुत ज़्यादा हो रही है, का डर्मेटोलॉजिस्ट आपको कॉर्टिकोस्टेरॉइड बेस क्रीम दे सकता है उस खुजली को कम करने के लिए, जिसमें फ्यूसीबेट क्रीम आती है, वो आपका डर्मेटोलॉजिस्ट प्रिस्क्राइब कर सकता है। साथ में सूदिंग लोशन जैसे कि कैलामाइन लोशन आता है, वो आपका डर्मेटोलॉजिस्ट आपको प्रिस्क्राइब कर सकता है। एंटी एलर्जिक टैबलेट जैसे कि सिट्रिजिन टैबलेट। साथ में आपको अपने पैरों को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करना है, उसके लिए आपका डर्मेटोलॉजिस्ट आपको एक अच्छा सा मॉइस्चराइज़र दे सकता है, जिसमें अवीनो का स्किन रिलीफ मॉइस्चराइज़र घुटने से नीचे वाले एरिया के लिए काफ़ी अच्छा है। पैचेस ये पिगमेंटेशन बहुत ज़्यादा बॉदर करता है तो आपका डर्मेटोलॉजिस्ट आपको सेफ स्किन लाइटनिंग क्रीम्स दे सकता है। उसको काफ़ी लंबे टाइम तक आप लगाओगे तो आपका जो पिगमेंटेशन है वो थोड़ा बहुत लाइट हो सकता है, लेकिन परमानेंट उसका कोई भी क्योर पॉसिबल नहीं है। सेफ लाइटनिंग क्रीम्स के लिए मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, मैं ऊपर कार्ड शेयर कर रही हूँ, वहाँ पे जाके आप सेफ स्किन लाइटनिंग क्रीम्स का देख सकते हो। चौथा, इसमें विटामिन सी की टैबलेट्स भी हेल्पफुल देखी गई हैं। अगर आपको ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है और बहुत तेज़ी से बढ़ रही है तो आपका डर्मेटोलॉजिस्ट इसके लिए ट्रेंटल टैबलेट आती है, जिसमें पेंटॉक्सीफाइलिन इसका मॉलिक्यूल है। ये भी एक हेल्पफुल मॉलिक्यूल है इस डिजीज़ के लिए। लेकिन आपको ये टैबलेट खुद से नहीं लेनी होती, आपको डर्मेटोलॉजिस्ट के सुपरविज़न में ये टैबलेट स्टार्ट करनी चाहिए। बात करते हैं लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन की, कि अगर आपको ये प्रॉब्लम हो गई है तो हम उसको कैसे बेटर कर सकते हैं। उसके लिए अगर आप बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक खड़े रहते हो तो आपको उस पैटर्न को थोड़ा चेंज करना पड़ेगा कि आप बीच-बीच में थोड़े-थोड़े टाइम में बैठ जाओ, ताकि ग्रेविटी की वजह से आपको ये प्रॉब्लम और ज़्यादा ना बढ़ जाए। अगर आप पैर लटका के बैठते हो और आपको ये प्रॉब्लम है तो आपका डर्मेटोलॉजिस्ट आपको सजेस्ट कर सकता है कि आप सामने स्टूल रख के उसके ऊपर पैर रख के बैठिए, पैर लटका के बैठना अवॉइड करना चाहिए। तीसरा, आप ऑयल लेके मसाज कर सकते हो ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करने के लिए, ताकि वहाँ पे ब्लड जमा ना हो और फिर वो आपकी कैपिलरी से लीक। तो ये था एक डिटेल वीडियो शैम्बर्ग डिजीज़, पैरों में पड़ने वाले चितकबरे पैचेस के बारे में।
अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए।